खबर है 27 तक धूप छांव के बीच जारी रहेगी बूंदाबांदी, लो प्रेशर के कारण प्रभावित हो सकता है मानसून। दोस्तों, धूप छांव के बीच एकाएक आसमान में बादल छा गए और फुहारे बरस जा रहे हैं। पिछले कई दिनों से मौसम में ऐसा परिवर्तन देखने को मिल रहा है। अगले 27 अप्रैल तक यह परिस्थिति बने रहने का अनुमान है। इस बदलाव की वजह असम में ताकतवर लो प्रेशर का बनना है। असम की ओर जा रहे बादलों से यहाँ भी बीच-बीच में हल्की बूंदाबांदी हो रही है। Monsoon expert doctor SP Yadav के अनुसार 27 अप्रैल तक ऐसी परिस्थिति बने रहने की संभावना है। इस दौरान 24 या 25 को धनबाद और उसके आसपास की तेज बारिश, जहां आसपास तेज बारिश हो सकती है। राज्य के उत्तर पूर्वी हिस्से में इसका ज्यादा प्रभाव दिख सकता है। डॉक्टर यादव ने बताया कि असम के लो प्रेशर के केंद्र बदलने तक यह परिस्थिति बने रहने के आसार हैं। खबर है कोरोना वायरस से लड़ाई में एकता और भाईचारे को दी जाए प्रधानता, पीएम मोदी ने कहा। दोस्तों, देश के लोगों को सचेत करते हुए पीएम मोदी ने कहा कि कोरोना वायरस जाति, धर्म, रंग, जाति, पंथ, भाषा या सीमाओं को नहीं देखता, इसलिए हमारी प्रतिक्रिया और आचरण में एकता और भाईचारे को प्रधानता दी जानी चाहिए। इस परिस्थिति में हम एक साथ हैं। उन्होंने कहा कि भारत के अगले बड़े विचारों को वैश्विक प्रासंगिकता और अनुप्रयोग मिलना चाहिए। उनके पास न केवल भारत के लिए बल्कि संपूर्ण मानव जाति के लिए एक सकारात्मक बदलाव लाने की क्षमता होनी चाहिए। ऐसे समय में पीएम मोदी ने अप्रत्यक्ष रूप से देश की एकता पर जोर दिया। कोरोना वायरस से लड़ाई के दौरान कुछ अफवाहें फैली जिससे लोगों को परेशानी का सामना करना पड़ा। इसमें सोशल मीडिया की बड़ी भूमिका रही, चाहे वह दिल्ली के आनंद विहार या मुंबई के बांद्रा में प्रवासी मजदूरों का जमावड़ा रहा। इसमें अफवाहों ने बड़ी भूमिका निभाई। कोरोना वायरस को लेकर तबलीगी जमात के कारण जिस प्रकार लापरवाही बरती, उसका खामियाजा पूरे देश को भुगतना पड़ा। पूरे देश में लगभग 30% केस तबलीगी जमात के कारण आए हैं। इसके साथ ही कोरोना वायरस से जान जोखिम में डालकर जूझ रहे स्वास्थ्य कर्मियों और पुलिस कर्मियों पर देश में अलग-अलग जगहों पर हमले हुए हैं। उसने भी उनके हौसलों को कमजोर किया है। पीएम मोदी ने इन सभी नकारात्मक भावनाओं पर अप्रत्यक्ष रूप से प्रहार किया है। खबर है कोरोना से लोहा ले रही झारखंड की सखियां बना रही मास्क व सैनिटाइजर। झारखंड के ग्रामीण इलाके भले ही कोरोना से अछूते हैं, लेकिन ग्रामीण क्षेत्रों की महिलाएं इस वैश्विक महामारी से युद्ध में बचाव के अग्रिम मोर्चे पर हैं। ग्रामीण महिलाओं का स्व स्वयंसेवी समूह सखी मंडल थ्री लेयर मास्क सैनिटाइजर के बाद अब पीपीई किट बनाने में जुटा है। यह उत्पाद विश्व स्वास्थ्य संगठन के मानकों के मुताबिक तैयार किए जा रहे हैं।
इसके लिए आवश्यक सामान जिला प्रशासन मुहैया कराता है। ग्रामीण विकास विभाग की का आजीविका मिशन इसकी देखरेख कर रहा है। सखी मंडल 10 से 15 ग्रामीण महिलाओं का स्वयंसेवी स्वयंसेवी समूह है। राज्य में दो लाख चालीस हजार सखी मंडल विभिन्न स्तरों पर वर्तमान में सक्रिय हैं। खबर है, लॉकडाउन से छूट की खुशफहमी में ये काम न करें, भूल कर पड़ेंगे मुसीबत में, ये जानना आपको जरूरी है। कोरोना के संक्रमण से बचाव के लिए लागू लॉकडाउन में 20 अप्रैल की रात यानी सोमवार रात साढ़े बारह बजे से कुछ ढील दी जा रही है। यह ढील उन इलाकों के लिए है जो अब तक कोरोना से महफूज हैं, यानी ग्रीन जोन में शामिल हैं। इन्हें छूट मिलने की खबर से आधिकारिक लोग अधिकाधिक लोग उत्साहित हैं। हद तो यह है कि अधिकतर आज यानी रविवार से ही घरों से विजेता की तरह निकल रहे हैं। यह आपको जानना जरूरी है कि यह छूट कुछ शर्तों के साथ दी गई है। सुनी सुनाई बातों पर अमल करना और शर्तों की अनदेखी आपको मुश्किल में डाल देगी। और इसी के साथ एक बड़ी खबर, आयकर विभाग नए आईटीआर फॉर्म करेगा जारी, आयकर दाताओं की सुविधा के लिए फैसला। आयकर विभाग ने रविवार को कहा कि वह वित्त वर्ष 2019-20 के लिए आईटीआर रिटर्न दाखिल करने वाले फॉर्म में संशोधन कर रहा है। कोरोना वायरस महामारी की वजह से सरकार ने विभिन्न चीज़ों के लिए समय सीमा बढ़ाई है और आयकर दाताओं को इस चीज़ का लाभ देने के लिए विभाग फॉर्म में संशोधन कर रहा है। वित्त वर्ष 2019-20 के लिए नए आयकर रिटर्न फॉर्म इस महीने के आखिरी तक अधिसूचित कर दिए जाएंगे। सरकार ने टैक्स से जुड़े विभिन्न नियमों में संशोधन करते हुए विभिन्न तरह की चीज़ों के लिए अंतिम समय सीमा को बढ़ा दिया है। इसी तरह वित्त वर्ष 2019-20 में सेक्शन 80C के तहत एलआईसी, पीपीएफ, एनएससी इत्यादि 80D यानी कि मेडिक्लेम एंड 80G दान के लिए जरूरी भुगतान की समय सीमा को बढ़ाकर 30 जून 2020 कर दिया गया है। Central board of direct taxes यानी सीबीडीटी ने एक बयान में कहा है कि कोरोना वायरस की महामारी की वजह से उत्पन्न परिस्थितियों में विभिन्न तरह की चीज़ों के लिए समय सीमा बढ़ाए जाने का पूरा लाभ आयकरदाताओं को देने के लिए सीबीडीटी वित्त वर्ष 2019-20 असेसमेंट ईयर 2020-21 के रिटर्न फॉर्म में संशोधन कर रहा है, जिसे इस महीने के आखिरी में नोटिफाई कर दिया जाएगा। तो दोस्तों ये था अब तक की बड़ी खबर, मुख्य समाचार और ताज़ा खबरों की सुर्खियां। दोस्तों आपसे अनुरोध है कि इस चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों को वीडियो शेयर करें और इजाज़त दें। नमस्कार।